ये पांच खिलाडी जो WTC फाइनल में मचा सकते हैं धमाल, बदल सकते हैं टेस्ट क्रिकेट का इतेहास, नमश्कार दोस्तों, भारत और न्यूजिलेंड के बीच फाइनल 18 जून को सौथ हैंटन में खेला जाएगा, इस इतेहासिक फाइनल को लेकर फैंस के बीच का फ्यूत सुखता है, इस फाइनल में भारत और न्यूजिलेंड के खिलाडी अपना सोभी सदी देने की कोशिश करेंगे, भारत और न्यूजिलेंड के बीच तेहासिक फाइनल में कही दिगजों पर नजर रहेगी, ऐसे में जानते हैं कि ऐसे पांच खिलाडियों पर जिस पर बता दे कि ऐसा पहली बार हो रहा है कि जब भारत की टीम न्यूटरल वेन्यू पर टेस्ट मैच खेलने उतरेगी, भारती टीम के लिए टेस्ट मैच खेलने वाले खिलाडियों के लिए यह टेस्ट मैच किसी विशव कब से कम नहीं है, तो आईए जानते हैं उन खिलाडिय के बारे में, नंबर एक रिशव पंथ, टेस्ट चैंपियन शिप के फाइनल में विरोधी टीमों की नजर रिशव पंथ पर रहेगी, पंथ ने आस्ट्रेलिया और इंगलेंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में जो कमाल किया, उसने कीवी टीम की नीडे उडा रखी है, बात क विशव टेस्ट चैंपियन शिप की तो पंथ ने 41.37 की ओसत से 662 रन बनाई है, इतिहासक फाइनल में पंथ यकीनन न्यूजी लेंड के लिए खत्रा है, नंबर दो केन विलियम सन, न्यूजी लेंड के कप्तान केन विलियम सन भारत के लिए सबसे बड़ी चुनोती होंग बड़े मुकाबले में विलियम सन कमाल का फॉर्म रखते हैं, टेस्ट चैंपियन शिप के दरान कीवी कप्तान ने 9 टेस्ट मैच में 58.35 के ओसत से 817 रन बनाई हैं, इस दरान उन्होंने 258 रन की पारी भी खेली थी, भले ही विलियम सन इंगलेंड के खिलाव टेस्ट सीरी इसमें खामोश रही हैं, लेकिन सभी जानते हैं कि यह बल्लेबाज टेस्ट क्रिकेट का सबसे सर्वस रेश्ट बल्लेबाज हैं, जो समय पढ़ने पर कमाल कर सकता है, नमबर 3 विराट कोहली, विशव टेस्ट चैंपियन शिप का फाइनल भारतिय कप्तान विराट कोहली क के लिए काफी एहम होने वाला है, इस टेस्ट में कोहली की एक परी उन्हें सरवकालिक महान बल्लेबास की शरेणियों में सबसे उपर पहुंचा सकती है, कोहली टेस्ट क्रिकेट में 27 शतकल लगा चुकी है, टेस्ट चैंपियन शिप के द्रान उन्होंने 14 टेस्ट खेले और 877 रन बनाई है, नमबर 4 रोहीत शर्मा, भारत के हिट मैन रोहीत शर्मा पर सब की नज़र रहेगी, टेस्ट चैंपियन शिप के फाइनल में जदी रोहीत अपने रंग में रहे तो विरोधी टीम के लिए टेस्ट बचाना मुश्कल हो जाएगा, अब तक टेस्ट चैं बैब्यो टेस्ट में 12 शतक जमाने वाले देवान कॉनवे भारत के गेंदवाजों के लिए चनौती पेश कर सकते हैं, कॉनवे के पास शांदर तकनीक है और बड़े स्कूर बनाने की शमता भी है, जिससे भारतिय टीम को जूजना पड़ सकता है और इन सब के अलावर विं कई दिग जोने माना है के इसी तेहासिक फाइनल में पंथ या फिर जड़ेजा मैच भी जेता बनकर सामने आ सकते हैं, न्यूजिलेंड के टेज गेंडवाज टीम साओधी भी टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में तेहासिक साबित होंगे, दोस्तों अगर आपको हमारी जानकर यच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं, लाइक और शियर जरूर कीजिए, और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नाम हूलें, क्यूंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लगते रहते हैं, धन्यावाद